Hello everyone and welcome back to my channel Learners Hub. तो आज जो हम लोग पोएम डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है BellBirds, जो कि एक Australian bush poet Henry Kendall के द्वारा लिखा गया है। तो इस पोएम को बेसिकली ईयर 1867 में इसे ऑस्ट्रेलिया के एक काफ़ी पॉपुलर और influential newspaper the Sydney Morning Herald में इसे पब्लिश किया गया था और फिर कुछ समय बाद ही इसे हेनरी केंडल के एक खुद के कलेक्शन ऑफ पोएम जिसका नाम लीव्स फ्रॉम ऑस्ट्रेलियन फॉरेस्ट था, उसमें भी इसे ईयर 1869 में पब्लिश किया गया था। तो इस पोएम को सिंपली 5 स्टैंजाज में लिखा गया है और इसके हर एक स्टैंजा में टोटल 8 लाइन कंटेन करते हैं। बस इसके लास्ट स्टैंजा में यानी इसके फिफ्थ स्टैंजा में टोटल 10 लाइंस लिखे गए हैं। और इस पोएम के थ्रू हेनरी केंडल जो है वो हमें ऑस्ट्रेलिया के ब्यूटीफुल माउंटेन्स, वैली और रिवर्स के बारे में बताते हैं और इसके साथ ही वो हमें एक बेलबर्ड नाम की सुंदर सी पक्षी जो कि स्प्रिंग के मौसम में ही सबसे ज़्यादा ब्यूटीफुल और पैशनेट दिखाई पड़ती है, वो हमें उसके बारे में एक डिटेल डिस्क्रिप्शन देने की कोशिश करते हैं। और इस पोएम के एंड में वो हमें ये कंक्लूड करते हैं कि इस पोएम के थ्रू वो ऑस्ट्रेलिया के फॉरेस्ट के ब्यूटी को अपने राइटिंग्स में कैप्चर करना चाहते हैं और उसे अपने साथ शहरों में लेकर जाना चाहते हैं जहां पर उन्हें इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। तो चलिए ये तो हो गया इस पोएम से रिलेटेड कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए आज का जो हमारा पोएम है BellBirds, इसे हम लोग शुरू करते हैं। तो इसके फर्स्ट स्टैंजा की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि By channel of coolness the echoes are calling, and down the dim gorges I hear the creek falling. It lives in the mountain where moss and the sedges touch with their beauty the bank and the ledges. Through breaks of the cedar and sycamore bowers struggles the light that is love to the flowers. तो इन लाइंस में बाय चैनल ऑफ कूलनेस से इनका मतलब है कोई बहती हुई नदी या स्ट्रीम। फिर एकोस का मतलब है आवाज़ का गूंजना या रिफ्लेक्ट होना। डिम गॉर्जेस का मतलब है डीप वैलीज यानी गहरी घाटी जहाँ पर नीचे थोड़ा अंधेरा हो या रोशनी थोड़ी कम हो। क्रीक्स फॉलिंग का मतलब है किसी प्रकार का वाटरफॉल या झरना जो कि उन वैलीज से या घाटियों से बह रही हो। फिर मॉस का मतलब है जो हरी रंग की काई होती है वो। सेजेस का मतलब है एक प्रकार का घास जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं। फिर बैंक्स और लेजेस जो हैं वो दोनों ही एक प्रकार के सिनोनिम या सिमिलर टाइप के वर्ड हैं जिनमें बैंक्स का मतलब है नदी का किनारा और लेजेस का मतलब है पहाड़ों के किनारे या बॉर्डर वाला एरिया। और आखिर में सीडर और सिकामोर जो हैं वो दोनों ही एक तरह के पेड़ हैं जिनमें सीडर जो है वो कुछ कुछ पाइन ट्री की तरह दिखने में लगता है और सिकामोर एक एवरेज ट्री की तरह लगता है जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं। तो इन लाइंस का ओवरऑल मीनिंग ये है कि जब हेनरी केंडल ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में और वहाँ के पहाड़ों और वादियों के बीच में गए हुए थे वो भी स्प्रिंग के मौसम में, तब वहाँ पर उन्हें ठंडे ठंडे नदी के पानी के बगल में चलते हुए उन्हें किसी गहरे घाटी से या वैली से बहते हुए झरने की आवाज़ सुनाई देती है और वो आवाज़ दूर से ही उनके कानों में गूंज रही होती है या एको क्रिएट करती है। फिर पोएट आगे कहते हैं कि ये जो बहती हुई नदियाँ हैं और जो झरने हैं, ये उन पहाड़ों में ही और उन वादियों में ही बसते हैं जहाँ पर हरी रंग की काई और एक प्रकार का घास जिन्हें हम सेजेस कहते हैं, वो अपने ब्यूटी से उन नदी के किनारों को, वाटरफॉल के किनारों को और उन पहाड़ों के बॉर्डर को अपने हरी रंग की काई और उस घास से सौंदर्य प्रदान करते हैं या उन्हें अपने कलर से ब्यूटीफाई कर देते हैं। और फिर जब सूरज की जो चमकदार रोशनी है, उसकी रोशनी जब सिडार और साइकामोर के पेड़ के टहनियों के बीच में से उसकी रोशनी जब ज़मीन के पे खिले हुए जो फूल हैं उन तक पहुंचती है, तो वो रोशनी उन फूलों के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रिय या लविंग होती है, यानी वो रोशनी उन्हें काफ़ी ज़्यादा पसंद होती है उन ज़मीन में खिले हुए फूलों को। और इसके लास्ट के दो लाइंस में पोएट ये लिखते हैं, and softer than slumber and sweeter than singing, the notes of bellbirds are running and ringing. यानी इन सब नेचुरल एलिमेंट्स के अलावा भी उन जंगलों में जो बेलबर्ड नाम की चिड़िया है या फिर जो पक्षी है, उसकी आवाज़ या उसकी चहक पोएट को किसी गाने से भी ज़्यादा स्वीट लगता है या मीठा लगता है। और सोने के बाद या सोने पर जो हमें सॉफ्टनेस महसूस होता है, उसकी आवाज़ उससे भी ज़्यादा सॉफ्ट लगती है पोएट को। तो चलिए ये तो हो गया इसका फर्स्ट स्टैंजा, और अब हम देख लेते हैं इसके सेकंड स्टैंजा को। तो इसके सेकंड स्टैंजा की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि the silver voiced bellbirds, the darlings of the daytime, they sing in September their songs of the May time. When shadow wax strong and the thunderbolts hurtle, they hide with their fear in the leaves of the myrtle. When rain and the sunbeam shine mingle together, they start up like fairies that follow fair weather. तो इन लाइंस में सिल्वर वॉइस से इनका मतलब है उस बेलबर्ड पक्षी की जो आवाज़ है वो इतनी क्लियर है और इतनी स्वीट है कि ऐसा लगता है जैसे कि उसकी आवाज़ सिल्वर से बने किसी म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट की तरह हो। फिर शैडो वैक्स स्ट्रॉन्ग का मतलब है कि जब तेज़ तूफान चलने लगती है तो वो अपने साथ जो काले रंग की परछाई या शैडो लेकर आती है, उस परछाई की यहाँ पर बात की गई है। फिर थंडरबोल्ट हर्टल का मतलब है जो तेज़ चमकदार बिजली होती है वो, और मर्टल का मतलब है एक एवरग्रीन श्रब या झाड़ी जो कि हमेशा हरे भरे होते हैं और जिनके पत्ते थोड़े ग्लॉसी होते हैं या स्मूथ होते हैं। तो इन लाइंस का ओवरऑल मीनिंग ये है कि उस बेलबर्ड पक्षी की जो आवाज़ है वो इतनी क्लियर है और इतनी स्वीट है कि ऐसा लगता है जैसे उसकी आवाज़ किसी सिल्वर से बने किसी म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट की तरह हो।
और वो पक्षी डे टाइम का या दिन के समय का सबसे फेवरेट है, यानी दिन के समय में वो पक्षी सबसे ब्यूटीफुल बर्ड्स में से एक लगता है। और सितंबर के मंथ में, यानी जब ऑस्ट्रेलिया में स्प्रिंग का मौसम चल रहा होता है, तब उस समय वो पक्षी पेड़ों के टहनियों पर बैठकर वो मई टाइम का गाना गाती है। यानी वो मई के मंथ में या ऑटम के मंथ में जो उसने कष्ट या पीड़ा सहे हैं, वो उनको सितंबर के मंथ में पेड़ों के टहनियों पर बैठ के गा रही होती है। फिर पोएट आगे कहते हैं कि जब तेज़ तूफान चलने लगती है और चारों तरफ अंधेरा छा जाता है और बिजली भी तेज़ी से गरजने लगती है, तो बेलबर्ड पक्षी जो है वो डर के मारे वो मर्टल नाम के एक हरे भरे झाड़ियों में जाकर छुप जाती है या उसके पत्तों के बीच में जाकर छुप जाती है। और बाद में जब बारिश थोड़ी हल्की हो जाती है या धीमी हो जाती है और इसके साथ ही जब सूरज की रोशनी भी उन हल्की बारिश के साथ मिक्स होकर शाइन करने लगती है, तब उस बेहतरीन मौसम में वो बेलबर्ड पक्षी किसी फेरी की तरह या किसी इमेजिनरी बर्ड की तरह वो निकल कर बाहर आती है और वो अपने पंखों को ऐसे अनफोल्ड करती है या ऐसे खोलती है कि जिससे उस पक्षी के सारे जो डिफरेंट कलर्स हैं, जैसे कि ग्रीन, पर्पल, ब्लू और गोल्डन, वो सभी कलर्स दिखाई देने लगते हैं। तो इस स्टैंजा में पोएट ने काफ़ी ब्यूटीफुल मैनर में उस पक्षी की सुंदरता को बयां करने की कोशिश की है। तो चलिए ये तो हो गया इसका सेकंड स्टैंजा और अब हम देख लेते हैं इसके थर्ड स्टैंजा को। तो इसके थर्ड स्टैंजा की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि October, the maiden of the bright yellow tresses, loiters for love in the school wildernesses, loiters knee deep in the grasses to listen where dripping rocks gleam and the leafy pools glisten. तो इन लाइंस में मेडन का मतलब है कोई लेडी या लड़की, फिर ट्रेसेस का मतलब है लड़कियों के बालों में जो नॉट होता है या जिन्हें हम आम बोलचाल में चोटी कहते हैं वो, फिर लॉइटर का मतलब है यहाँ वहाँ टहलना या घूमना, फिर ड्रिपिंग रॉक्स ग्लीम का मतलब है कि जब चट्टानों पे या पत्थरों पे पानी की बूंद एक एक करके गिरती रहती है तो पानी गिरने की वजह से जिस तरह से वो चट्टान चमकने लगते हैं उसकी यहाँ पर बात की गई है। और ग्लिसन का मतलब भी शाइन करना या चमकना होता है। तो इन लाइंस का ओवरऑल मीनिंग ये है कि अक्टूबर का जो महीना है उस समय ऑस्ट्रेलिया में स्प्रिंग का मौसम चल रहा होता है, जिसकी वजह से चारों तरफ हरियाली छा जाती है और नेचर बहुत ही ब्यूटीफुल दिखाई पड़ता है। तो इसीलिए पोएट जो हैं वो यहाँ पर अक्टूबर के महीने को वो एक खूबसूरत लेडी या मेडन से पर्सोनिफाई करते हैं या कंपेयर करते हैं। और वो कहते हैं कि अक्टूबर का जो महीना है वो किसी ब्यूटीफुल लेडी की तरह है या किसी मेडन की तरह है जिसके ब्राइट येलो कलर के ट्रेसेस हैं या चोटी है। तो यहाँ पर स्प्रिंग के मौसम में जो गोल्डन वैटल नाम का एक फूल खिलता है ऑस्ट्रेलिया के पेड़ों में, उन्हें यहाँ पर उस लेडी के ब्राइट येलो ट्रेसेस या चोटी से उन पीले रंग के फूलों को कंपेयर किया गया है। और वो लेडी फिर यहाँ वहाँ टहलने लगती है और वो जितना हो सके उतना वो उस ब्यूटीफुल सी जगह में समय बिताने की कोशिश करती है। And she tries to seek love in that beautiful and cool wilderness. फिर पोएट हमसे आगे कहते हैं कि वो लेडी जो है वो उन चमकते हुए चट्टानों पे जो पानी की बूंदें गिरती रहती है वो उनकी आवाज़ों को सुनने के लिए और पत्ते से भरे चमकते हुए पूल की आवाज़ों को सुनने के लिए वो लंबे लंबे घास के बीच में से होकर गुजरती है जो कि उसके घुटने तक लंबे होते हैं और वो उसमें टहल रही होती है या घूम रही होती है। फिर पोएट आगे लिखते हैं, This is the time when the water moon splendid breaks with their gold and are scattered or blended over the creeks till the woodland have warning of the songs of bellbird and wings of the morning. यानी ये जो समय है, इस समय गोल्डन वैटल नाम का एक फूल ऑस्ट्रेलिया के पेड़ों पर जो उगा होता है वो वहाँ पर पानी से भरे पूल में रिफ्लेक्ट होने लगता है और इसके साथ ही चाँद भी उस पानी से भरे पूल में रिफ्लेक्ट हो रहा होता है। और फिर धीरे धीरे करके वो रिफ्लेक्शन सुबह होते होते वो पानी के पूल में से आगे बढ़ते हुए वो झरने में जाके या वाटरफॉल में जाके मिक्स हो जाता है या बिखर जाता है। और बाद में जब पूरी तरह से सुबह हो जाती है तो फिर से बेलबर्ड पक्षी जो है वो गाना गाने के लिए रेडी हो जाता है। तो चलिए ये तो हो गया इसका थर्ड स्टैंजा और अब हम बढ़ते हैं इसके फोर्थ स्टैंजा की तरफ। तो इसके फोर्थ स्टैंजा की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि Welcome as the waters, unkissed by the summers, are the voices of the bellbirds to the thirsty far comers. When fiery December sets foot in the forest, and the need of the wayfarer presses the sorest, pent in the ridges for ever and ever, the bellbirds direct him to the spring and to the river. तो इन लाइंस में वेफेयरर का मतलब है जो राह चलते मुसाफिर होते हैं वो, फिर सोरेस्ट का मतलब होता है वो फिजिकल पेन जो हमारी बॉडी सफ़र करती है due to extreme hard work और सोरनेस। फिर पेंट का मतलब होता है कन्फाइंड हो जाना या एक तरह से कैद में रहना। और रिजेस का मतलब है पहाड़ों के किनारे जो लॉन्ग नैरो पाथ होता है या रास्ता होता है वो। तो इस स्टैंजा के पहले दो लाइन में तो पोएट बेलबर्ड पक्षी की आवाज़ को गर्मी के मौसम में जो ठंडे पानी होता है वो उसकी आवाज़ को उससे कंपेयर करते हैं। और इस फोर्थ स्टैंजा में पोएट अब गर्मी के टाइम की बात करते हैं, जब दिसंबर के महीने में ऑस्ट्रेलिया के जंगल में गर्मी का मौसम पूरी तरह से अपने कदम को जमा लेता है। तो पोएट यहाँ पर कहते हैं कि जब दिसंबर के महीने में गर्मी का मौसम पूरी तरह से अपने कदम को जमा लेता है और ऑस्ट्रेलिया का जंगल गर्मी से सुलग रहा होता है, तब उस समय बेलबर्ड पक्षी की जो आवाज़ है वो राह चलते मुसाफिरों के लिए ठंडे शीतल पानी की तरह है, जो कि उन्हें सुकून देता है। और हम सभी ये बात जानते हैं कि राह चलते मुसाफिर जो होते हैं वो काफ़ी दूर दूर से पहाड़ों के किनारे चलते चलते जब थक जाते हैं और उनकी बॉडी जब सोर हो जाती है तब उन्हें ऐसा लगता है जैसे कि वो उन वादियों में हमेशा के लिए कैद हो गए हों। तब उस समय वो बेलबर्ड पक्षी की जो आवाज़ है वो उन राह चलते मुसाफिरों को एक तरह से सुकून देता है और वो उन्हें गाइड भी करता है, यानी उन्हें रास्ता भी दिखाता है टुवर्ड्स स्प्रिंग वाटर और नदी की ओर। और आखिरी जो दो लाइन्स हैं इस स्टैंजा में, पोएट इसमें काफ़ी ज़्यादा एलिट्रेशंस का यूज़ करते हैं, जैसे कि रिंग, रिपल और रनल और टोरेंट और टोन्ड। और इन दो लाइन्स में पोएट नदी के पानी के बारे में या किसी और तरह के स्ट्रीम के बारे में बात करते हैं और वो बहते हुए पानी के मूवमेंट और उनकी साउंड के बारे में हमें बताते हैं। यानी जिस तरह से जब कोई तेज़ बहते हुए पानी की धारा छोटे-छोटे पत्थरों की वजह से स्मूथ और टोन्ड हो जाता है और फाइनली वो लास्ट में जाकर ओशन करंट से मिक्स हो जाता है, तो उस पानी की धारा की जो अलग-अलग मूवमेंट्स और साउंड प्रोड्यूस होता है उसकी यहाँ पर बात की गई है। तो चलिए ये तो हो गया इसका फोर्थ स्टैंजा और अब हम देख लेते हैं इसके आखिरी स्टैंजा को, यानी फिफ्थ स्टैंजा को। तो इसके फिफ्थ स्टैंजा की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि Often I sit looking back to a childhood mixed with the sights and the sounds of the wildwood, longing for power and the sweetness to fashion lyrics with beats like the heartbeats of passion, songs interwoven of lights and of laughter, borrowed from bellbirds in the far forest rafters. तो अब तक पिछले चार स्टैंजाज में पोएट सिर्फ हमें वही बता रहे थे जो उन्होंने काफ़ी करीब से देखा था और जिसके बारे में वो जानते थे। बट इस पर्टिकुलर स्टैंजा में पोएट हमें पहली बार वो हमें अपने चाइल्डहुड के एक्सपीरियंस के बारे में बताते हैं और वो कहते हैं कि अक्सर जब वो यूँ ही बैठे रहते हैं तो वो अपने बचपन के समय के बारे में सोचते हैं, जब उनकी आँखों में और उनके कानों में सिर्फ ऑस्ट्रेलिया के जंगलों का दृश्य ही बसा हुआ करता था और उसकी आवाज़ उन्हें सुनाई देती थी। तो उस समय नेचर या ऑस्ट्रेलिया के जंगल जो थे वो पोएट को दोनों ही तरह के इमोशंस प्रोवाइड किया करते थे, यानी पावरफुल इमोशंस भी और स्वीट इमोशंस भी। और इन दोनों ही एलिमेंट्स ने पोएट के धड़कते हुए दिल के पैशन को एक काबिलियत दिया, एक एबिलिटी प्रोवाइड किया, ताकि वो अपने पैशन और अपने इमोशन को एक डायरेक्शन देकर वो एक ब्यूटीफुल सी पोइट्री या सॉन्ग क्रिएट कर सके। और इस पोइट्री को वो उतना ही कम्प्लेक्सली लिखना चाहते थे जितना कि ऑस्ट्रेलिया के जंगल कम्प्लेक्स हैं। और फिर इसके फाइनल कुछ लाइंस में पोएट हमसे ये कहते हैं कि उन जंगलों से या उस बेलबर्ड पक्षी से इंस्पिरेशन लेने का उनका मेन पर्पस या मेन मोटिव यही था कि अगर उन्होंने अपने पोइट्री में, अपने सॉन्ग में उन जंगलों की ब्यूटी को या उसकी स्ट्रेंथ को परफेक्टली अकॉम्प्लिश कर लिया या हासिल कर लिया तो वो अपने साथ उसे शहर लेकर जाएंगे, उसे गलियों में लेकर जाएंगे जहाँ पर उन्हें इसकी ज़्यादा ज़रूरत है।
उन्हें इस तरह के मास्टरपीस की अपनी डेली लाइफ में ज़रूरत है क्योंकि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में कुछ ऐसा खोया है या, या कुछ ऐसा सफ़र किया है जिसकी वजह से उन्हें इसकी शहरों में ज़्यादा ज़रूरत है, ताकि वो उन्हें ताकत दे सके, उन्हें राहत दे सके और उन्हें सुकून की नींद दे सके। और वो सोते वक्त भी वो अपने सपनों में उन जंगल के वादियों को, वहाँ के झरनों को और वहाँ के हरे रंग के काई के दृश्य को ही देखना चाहते हैं, बजाय कि उनके हार्श रियलिटी को या हकीकत को। तो इस तरह से ये पोइट्री ख़त्म होता है एंड आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ and thank you for watching.